हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में इतिहास के मोस्ट इम्पोर्टेंट 250 क्वेश्चन देखने वाले हैं। ये सारे क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इसमें मोस्ट और इम्पोर्टेंट है वो आपकी क्लास होने जा रही है। सबसे पहले आप शांत जगह पर बैठ जाइए और वीडियो को ध्यान से देखना स्टार्ट कर दीजिएगा। अगर आप एक बार में ये वीडियो नहीं देख सकते हो तो दो तीन बार करके ज़रूर देख लेना। इसीलिए ये वीडियो है वो प्राचीन भारतीय इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास के है वो टॉप क्लास के क्वेश्चन है आपका कवर करेगा। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट वीडियो अपने है वो जल्दी लॉन्च होने वाला है। और इस प्रकार अगर बात करें तो भारतीय इतिहास से संबंधित आज हम बात करेंगे मोस्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, उसके बाद में जनरल साइंस के टॉप क्वेश्चन 250 क्वेश्चन, उसके बाद में भारतीय संविधान के, उसके बाद में हम पढ़ेंगे और भी है वो नेक्स्ट लेवल के भारतीय इकोनॉमी के भी क्वेश्चन है वो जल्द आप लॉन्च करेंगे मैं आपके लिए। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, वीडियो को एक बार है वो पूरा ज़रूर देखना। अगर एक बार में आपको समझ में नहीं आए तो दोस्तों वीडियो को दो तीन बार करके है वो स्पीड में आप आराम से देख सकते हैं ताकि आपका एक भी क्वेश्चन है वो गलत नहीं हो। ये भारत की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास है। दोस्तों वीडियो को ज़रूर देखिए पूरा। Thank you. शुरुआत करते हैं वीडियो की। सबसे पहले देखिए
बौद्ध संगीतियों के आयोजन स्थलों का सही कालानुक्रम का, यानी इसमें यह पूछा गया है जो बौद्ध संगीति आयोजन हुई थी भारत में उनका सही कालानुक्रम उनका है वो पहले स्थान सबसे पहले कौन सी हुई थी, सेकंड कौन सी हुई, थर्ड कौन सी और फोर्थ कौन सी हुई वो बताना है। इसका दोस्त अगर बात करें तो सबसे पहले आपकी राजगृह हुई थी, उसके बाद में वैशाली हुई थी, उसके बाद में पाटलिपुत्र कुंडलवन। तो ये डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए इनके बारे में ये कब कब आयोजित हुई थी और किस शासक के समय हुई थी, तो आप एक बार देख सकते हैं वीडियो को रोक करके। तो यहाँ पर है वो लिखी हुई है सारा का सारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से अशोक के द्विभाषीय अभिलेख थे, यानी इसमें अशोक का द्विभाषीय अभिलेख कौन सा था, तो जिसमें दो भाषाएं थी। उसके संदर्भ में अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, शर ए कुन्ना कंधार। इसके बारे में अगर बात करें तो आपको यहाँ पर है वो व्याख्या भी दी, दी गई है, वीडियो को रोक करके आप देख लेना। मैं आपको केवल और केवल क्वेश्चन करवाता हूँ और उसका आंसर बताता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, देखिए दिल्ली सल्तनत में लाख बख्श किस शासक को कहा गया है? लाख बख्श जो कहा गया है दोस्तों वो कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा गया है। दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश का शासक कुतुबुद्दीन एक, एक ऐबक लाखों में दान दिया करते थे, इसीलिए उसको लाख बख्श के नाम से जाना जाता था। तो ये आप देख लेना, स्क्रीनशॉट इसका एक बार ले लेना। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, यदि मैं अपने एक गुलाम को भी पालकी में बैठा दूं तो मेरे आदेश पर मेरे सभी सरदार उसे कंधे पर बैठा कर ले जाएंगे। कथन किस शासक का? यानी दोस्तों ये कथन है वो कौन से शासक ने कहा था? इसके संदर्भ में अगर बात करें तो ये सिकंदर लोदी ने कहा था।
इसकी व्याख्या देखिए, उपयुक्त कथन दिल्ली सल्तनत के शासक सिकंदर लोदी का है और बलबन ने रक्त और लोह की नीति अपनाई थी। बलबन ने क्वेश्चन पूछा जाता है कि रक्त और लोह की नीति किसने अपनाई थी, तो बलबन ने अपनाई थी। खिज्र खान ने सैयद वंश की स्थापना की। मोस्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच है, गांधी जी के आंदोलनों को नीचे दिए गए वर्षों के साथ सही सम्मिलित कीजिए। तो देखिए इसके कौन से सम्मिलित कथन है। गांधी जी के जो आंदोलन है और एक साइड में जो आंदोलन हुआ था उनका वर्ष दिया गया है। चंपारण जो सत्याग्रह आंदोलन हुआ था वो आपका दोस्त हुआ था 1917 में। उसके बाद में खेड़ा सत्याग्रह जो हुआ था दोस्तों तो ये आपका हुआ था 1718 ईस्वी में। उसके बाद में अगर बात करें तो सविनय अवज्ञा जो आंदोलन हुआ था, सविनय अवज्ञा आंदोलन यह हुआ था 1930 में और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ। यानी कि पहले में आपका चार नंबर है, दूसरे में आपका तीन है, तीसरे में आपका दो और चौथे में आपका एक। तो ये आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मित्रों, यहाँ पर आपका जो व्याख्या दे रखी है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, भारत में मुस्लिम राज का संस्थापक माना जाता है। भारत में मुस्लिम जो राज है उनका जो संस्थापक है वो किसे माना जाता है? इसके संदर्भ में अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर बी आपका मोहम्मद गोरी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए भारत में मुस्लिम राज का संस्थापक मोहम्मद गोरी को माना जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसकी व्याख्या में अगर बात करें तो चार पांच क्वेश्चन है वो प्रत्येक व्याख्या में आपके मिल जाते हैं। दिल्ली में मुस्लिम शासन की आधारशिला जो रखी थी वो मोहम्मद गोरी ने रखी थी और जहूर खान बाबर को भारत में मुगल वंश का संस्थापक माना जाता है। यानी कि बाबर जो 1526 से 1530 के मध्य रहा थे वो भारत में मुगल वंश की अगर पूछा जाए भारत में मुगल वंश का संस्थापक वो आपको ध्यान में रखना बाबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मित्रों, क्या मिश्रित प्रजाति की थी, निम्नलिखित में से कौन सी इसमें शामिल नहीं थी? इसका राइट आंसर होगा निग्रेटो। अब देखो निग्रेटो अगर हम बात करें पुराण निग्रेटो पुरापाषाण काल के मनुष्य की प्रमुख जाति थी, जबकि सैंधव सभ्यता की निम्नलिखित प्रजातियां थी, यानी चार जो प्रजातियां थी, एक तो इसकी थी अल्पाइन भूमध्य सागरीय, एक थी मंगोलाइड प्रो प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड, तो ये उनकी थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित सैंधव स्थल में घोड़ों की अस्थियां के अवशेष कहाँ से मिले थे? तो सुरकोटड़ा में आपके है वो किसके अवशेष मिले थे दोस्तों? ये घोड़ों के अवशेष है, जो घोड़ों की जो अस्थियां, अस्थियां यानी हड्डियों के अवशेष मिले थे। आप देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पर है वो लिखा हुआ है। बुद्ध के जीवन से संबंधित बौद्ध धर्म के प्रतीकों को सुमेलित कीजिए। भगवान बुद्ध से संबंधित है। अब दोस्तों इनको आपको क्या करना है, सुमेलित करना है। तो बुद्ध का जो दोस्तों जन्म हुआ था उसके संदर्भ में साथियों अगर हम बात करें तो वो हुआ था, इनका संबंध है वो कमल से बताया गया है, ठीक है, जन्म कमल से बताया गया है। जो गृह त्याग बताया गया है मित्रों वो बताया गया है घोड़े से संबंधित है, और ज्ञान से संबंधित जो बताया है बोधि वृक्ष पीपल बताया गया है, और मृत्यु है वो स्तूप बताएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका अगर बात करें तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला देखिए दोस्तों, बुद्ध के जीवन से संबंधित बौद्ध धर्म के प्रतीक जो माने गए हैं, चिन्ह माने गए हैं, वो दोस्तों हमने पढ़े थे। यानी जन्म है वो दोस्तों कमल से प्रतीत बताई गई है, गृह त्याग घोड़े से बताया गया है, ज्ञान है वो पीपल यानी बोधि वृक्ष बताया गया है, निर्वाण निर्वाण जो दोस्तों पद चिन्ह बताया गया है और मृत्यु है दोस्तों वो स्तूप से संबंधित बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जैन धर्म में तप व अहिंसा पर विशेष बल दिया जाता है। दूसरा इसमें यह बताया गया है कि जैन धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ कल्पसूत्र है जो है वो संस्कृत भाषा में लिखा हुआ है, ऐसा इसमें बताया गया है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन है वो सत्य है, यानी इसमें दो कथन बताए गए हैं, इनमें से कौन सा कथन है दोस्तों सत्य है। तो इसमें अगर बात करें तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, दोनों कथन आपके सही है। अगला क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है देखिए साथियों, दूसरा इसमें ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है, गुप्त वंश के किस शासक ने सर्वप्रथम महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसका जो दोस्तों राइट आंसर होगा वो चंद्रगुप्त प्रथम होगा। गुप्त शासक चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की। श्रीगुप्त गुप्त वंश के संस्थापक थे। यानी जो दोस्तों श्रीगुप्त थे, इसके संदर्भ में अगर बात करें तो ये गुप्त वंश के दोस्तों क्या थे, समकालीन सॉरी है जो उनके संस्थापक थे। उसके बाद में अगर बात करें तो चंद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। विक्रमा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने परम भागवत की उपाधि है जो धारण की थी। इंपॉर्टेंट दोनों दोस्तों है, ये लाइन्स इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। भारत का नेपोलियन चंद्रगुप्त को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुम कालांकित स्मारक किस सभ्यता पर मिला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये मिला था एरन अभिलेख पर। अब देखिए दोस्तों, भानुगुप्त के एरन अभिलेख में 510 ईस्वी को उसके सामंत गोपराज का उल्लेख मिलता है, जो हुणों के साथ युद्ध में वो मारा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोपराज की जो पत्नी थी वो दोस्तों सती हो गई थी और सती प्रथा के प्रचलन का जो प्रथम अभिलेख जो प्रमाण है दोस्तों वो एरन अभिलेख से मिलता है। अगला क्वेश्चन है मित्रों, देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के पश्चात कौन उसका तत्कालीन उत्तराधिकारी बना? यानी कुतुबुद्दीन की जब मृत्यु हुई थी 1210 में, उसके बाद में जो उनका तत्कालीन जो उत्तराधिकारी बना था, जो शासक बना था, वो कौन था? तो इसका आराम शाह दोस्तों इंपॉर्टेंट है ये, इसका राइट आंसर होगा। यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु है वो दोस्तों किस प्रकार हुई वो हम अभी बात करेंगे, ठीक है। मृत्यु के पश्चात आराम दहा आराम शाह तत्कालीन उत्तराधिकारी बना और उसका कुछ तुर्क मालिकों और अमीरों के विरोध किया और स्वतंत्र होने की घोषणा कर दी, ठीक है। यानी कि जो लोग थे वो उन्होंने आराम शाह को है वो दोस्तों क्या है वो शासक यानी उत्तराधिकारी उन्होंने नहीं माना था। बलबन ने रक्त और, और लोह की नीति अपनाई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसने अपनाई थी? बलबन ने अपनाई थी। इल्तुतमिश ने तुर्का ने चहलगानी या चालीसा यानी चालीस अमीरों का जो समूह है वो तुर्का ने चहलगान कहलाता है।
अब कुतुबुद्दीन की जो मृत्यु हुई थी वो पोलो खेलते हुए हुई थी, इसमें क्वेश्चन है वो बताया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसकी देखभाल का उत्तरदायित्व दीवान ए खालसा के पास था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा राज्य के सीधे जो नियंत्रण वाली जो भूमि थी, यानी कि जो स्टेट के जो सीधे कंट्रोल वाली जो दोस्तों भूमि थी वो दोस्तों है जो दीवान ए खालसा के पास है, उनका उत्तराधिकारी होता था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों देखिए, अपनी किस विजय के संस्मरण स्वरूप अकबर ने फतेहपुर सीकरी के में बुलंद दरवाजा बनाया था? यानी कि जब अकबर ने जब गुजरात की दोस्तों विजय की थी तब उन विजय को हमेशा के लिए याद रखने के लिए उन्होंने फतेहपुर सीकरी में दोस्तों है वो बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था। क्वेश्चन पूछा जाता है कि बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था दोस्तों, आपको ध्यान में रखना अकबर ने करवाया था। अगला दोस्तों क्वेश्चन देखिए, अकबर ने अपनी गुजरात विजय जो की थी वो पंद्रह सौ बहत्तर में की थी तथा सोलह सौ एक में उन्होंने असीरगढ़ की विजय के बाद सोलह सौ दो में राजधानी फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा बनाया था। फतेहपुर सीकरी में सोलह सौ दो में बनाया था। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के प्रशासन के अंतर्गत सर ए नौबत क्या है? सर ए नौबत के बारे में आपको अगर पूछा जाए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है काफ़ी, इनका राइट आंसर होगा पैदल जो सेना अधिकारी होता था उनको सर ए नौबत के नाम से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है, अब देखो शिवाजी की सेना के तीन महत्वपूर्ण अंग थे। तीन महत्वपूर्ण कौन कौन से अंग थे उसमें अगर अगर बात करें तो एक आपकी थी पागा। पागा जो कि राजकीय जो घुड़सवार थे, जो घोड़ों के ऊपर बैठते थे, जो गवर्नमेंट की तरफ से होते थे, वो पागा कहलाते थे। एक था सिलेदार। सिलेदार अगर बात करें ये स्वतंत्र सैनिक थे जो अपना अस्त्र शस्त्र स्वयं रखते थे। ठीक है, एक आपके थे पैदल सेना। पैदल सेना का भी शिवाजी की सेना जो सैन्य व्यवस्था में महत्वपूर्ण स्थान था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए मित्रों, निम्नलिखित कथनों में से कथन सत्य कथन का चयन कीजिए। नंबर एक दोस्तों इसमें दो कथन दिए गए, इसमें से कौन सा है वो सत्य कथन है वो पूछा गया है। नंबर पहला इसमें कथन है कि जातक ग्रंथों में बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाएं हैं, यानी कि जातक जो ग्रंथ है उसमें भगवान बुद्ध के जो पूर्व जन्म है उनमें जन्मों की काल्पनिक कथाएं उसमें संग्रहित है। दूसरा इसमें यह बताया गया है कि नागसेन के द्वारा रचित मिलिंद पन्ह पाली भाषा का ग्रंथ है। अब इनमें से कौन सा सही और कौन सा गलत है वो अभी हम डिसाइड करते हैं। वो ये दोनों है वो राइट होंगे। ऑप्शन नंबर इसका जो सी है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, वो अगले वाले प्रश्न में है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो दोनों ग्रंथ है दोस्तों इम्पोर्टेंट है और ये दोनों जो ऑप्शन है वो दोनों ही है राइट है। अगला देखिए, पूजा किस स्थान पर खोजी गई अग्नि वेदिकाओं से सिद्ध होती है? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये कालीबंगा में खोजी गई थी। सिंधु घाटी सभ्यता में अग्नि वेदिकाओं के साक्ष्य कालीबंगा से खोजी गई अग्नि वेदिकाओं से सिद्ध होता है। और कालीबंगा की जो दोस्तों खोज है वो उन्नीस सौ तिरपन में अमलानंद घोष ने की थी दोस्तों। ठीक है, सुरको सुरकोटड़ा की नगर गड्डी और आवासीय क्षेत्र में विभाजित है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक में चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा मगध का राज सिंहासन प्राप्त करने की कथा है दी गई है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका डी, मुद्रा राक्षस इसका करेक्ट आंसर होगा। अखंड भारत के प्रथम समुद्र सॉरी अखंड अखंड भारत के प्रथम सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा मगध का राज सिंहासन प्राप्त करने की कथा विशाखा दत्त के द्वारा, यानी दोस्तों यह जो ग्रंथ है दोस्तों मुद्रा राक्षस, इसका जो दोस्तों लेखक है उसके बारे में अगर बात करें तो दोस्तों विशाखा दत्त, यानी विशाखा दत्त के द्वारा यह जो रचित मुद्रा राक्षस में दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, सुभाष चंद्र बोस को राष्ट्र नायक किसने कहा था? तो यह दोस्तों कहा था रविंद्रनाथ टैगोर ने। रविंद्रनाथ टैगोर ने सुभाष चंद्र बोस को राष्ट्र नायक तथा गांधी जी ने बोस को देशभक्तों का देशभक्त है वो कहा था। जवाहरलाल नेहरू ने सुभाष चंद्र बोस को भारतीय देशभक्ति की ज्वलंत तलवार है वो कहा था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी के साथ में अगर बात करें तो सुभाष चंद्र बोस काबुल से ओरलैंडो मसोटा नामक इटालियन नाम से एयरपोर्ट लेकर रूस गए थे। उन्होंने मलेशिया में आह्वान करते हुए कहा, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो यह जो दोस्तों कथन है अगर पूछा जाए यह कथन किसका है, तो यह दोस्तों सुभाष चंद्र बोस का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, दीवाने मुस्ताक राज किससे संबंधित था? इसका राइट आंसर होगा भू राजस्व विभाग से संबंधित था दीवाने मुस्तक राज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वेरी वेरी। अगला, मल की भू राजस्व व्यवस्था किससे संबंधित थी? इसकी जो भू राजस्व जो दोस्तों व्यवस्था थी वो संबंधित अगर पूछा जाए तो ऑप्शन जाब्ती, जाब्ती इसका है वो करेक्ट आंसर होगा। अगला से संबंधित है, इसका राइट आंसर होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से ये संबंधित है। ए ओ ह्यूम द्वारा अठारह सौ पिचासी में बम्बई में स्थापित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को 1916 में यंग इंडिया में प्रकाशित अपने लेख में गर्मपंथी नेता लाला लाजपत राय ने सुरक्षा कपाट की संज्ञा दी है। प्रक्रिया कब प्रारंभ हुई? इसका राइट आंसर होगा 1909 में। सांप्रदायिक का मतलब होता था दोस्तों इसमें हिंदुओं के अलग है वो मतदान होता था और मुस्लिमों के अलग मतदान होता था। तो यह जो दोस्तों लागू हुई थी ये 1909 में लागू हुई थी। एक अधिनियम लागू हुआ था, उसमें अगर हम बात करें, अगर आपने पढ़ा होगा, ठीक है, 1909 के अधिनियम में मार्लो मिंटो सुधार के तहत मुसलमानों के लिए पृथक प्रतिनिधित्व अथवा सांप्रदायिक निर्वाचन की व्यवस्था प्रारंभ की गई थी। इन सुधारों में भारत के भावी विभाजन के बीज बो दिए गए थे। इसमें दोस्तों कहने का मतलब यह था।
कि जब भारत में 1909 का जब अधिनियम हुआ था उसमें मार्लो मिंटो है वो सुधार हुआ था, उसके तहत अगर बात करें तो मुसलमानों के अलग से है वो वोट डालने की व्यवस्था की गई थी। उसमें है वो भारत और पाकिस्तान के मध्य है जो अलग होने का बीज बो दिए गए थे, यानी अलग होने का उन्होंने निर्णय ले रखा था। यमुना नदियों का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ऋग्वेद में। संथारा से तात्पर्य क्या है? संथारा से तात्पर्य अगर पूछा जाए यानी ये जैन धर्म से संबंधित है एक तो, और उपवास द्वारा प्राण त्यागने का एक अनुष्ठान जो है दोस्तों वो जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैन मत के अनुसार अगर बात करें तो जैन मत में संथारा से तात्पर्य उपवास द्वारा प्राण त्यागने का एक अनुष्ठान है, इसे संलेखना पद्धति भी कहते हैं। ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य ने कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में संलेखना पद्धति के द्वारा ही अपने प्राण है जो त्याग दिए। इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये श्रवणबेलगोला। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्रति प्रत्युत्समुत्पाद का सिद्धांत है वो किसने समझ से किससे संबंधित है क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यह जो दोस्तों संबंधित है वो बौद्ध धर्म से संबंधित है। बौद्ध धर्म के कारणार्थ के सिद्धांत को है वो प्रतीत समुत्पादन के नाम से जाना जाता है। अब हम बात करते हैं सम्राट अशोक के बारे में। अशोक ने गया जिले में बराबर की पहाड़ियों पर किसके लिए गुफाएं खुदवाई थी? तो ये आपका डी ऑप्शन राइट होगा, आजीवक के लिए। सम्राट अशोक ने पहाड़ी की चट्टानों को काटकर गुफाओं का गुफाओं के निर्माण की वास्तुकला के इतिहास में एक नई शैली का प्रारंभ किया था। गया में बराबर की पहाड़ी में आजीवक संप्रदाय के लिए कर्ण चौपड़, सुदामा और विश्व चौपड़ी नामक गुफाओं का निर्माण करवाया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व योजना के अनुसार मुस्लिम लीग में सीधी कार्यवाही दिवस कब मनाया? ये इसका राइट आंसर होगा 16 अगस्त उन्नीस सौ छियालीस। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? इसका राइट आंसर होगा option number D Abdul Tyabji. Next question है, शिवाजी के मंत्रिपरिषद को किस नाम से जाना जाता था? इसका दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर प्रधान के नाम से जाना जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का पुरातात्विक स्थल जो भारत की सीमा के अंतर्गत हड़प्पा संस्कृति के सबसे उत्तरी छोर को चिन्हित करता है वह किस नदी पर स्थित है? तो ये अपने चिनाब नदी पर स्थित है। और इसकी व्याख्या अगर देखा जाए, हड़प्पा सभ्यता का भारतीय सीमा में सर्वाधिक उत्तरी पुरातात्विक मांडा है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, मांडा आपको ध्यान में रखना है, जो जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी के दाएं तट पर स्थित है। इंपॉर्टेंट ये पहली लाइन आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन,
मोहम्मद बिन तुगलक के अंतर्गत दीवान को ही किस विभाग की देखभाल करता था? इसका राइट आंसर होगा कृषि की उन्नति के संदर्भ में, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी के द्वारा भारत में चलाया गया प्रथम वास्तविक किसान सत्याग्रह कौन सा था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका बी, खेड़ा किसान आंदोलन, जो कि 1918 में गुजरात के जो कुनबी पाटीदार लिखा हुआ है ना, कुनबी पाटीदार किसानों में लगान की वसूली के विरोध किया था। अगला क्वेश्चन, 1905 में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसका करेक्ट आंसर होगा श्याम जी कृष्ण वर्मा के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने आगरा नगर की स्थापना की थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सिकंदर लोदी के द्वारा की गई थी। सम्राट ने दीवान ए वजीरात ए कुल नाम से नए पद का गठन किया था, तो ये अकबर ने किया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में खान बहादुर खान की गतिविधियों का केंद्र स्थल जो था वो आपका बरेली, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर वैदिक काल में समाज के विभाजन का आधार क्या था? समाज के विभाजन का दोस्तों जो आधार था वो क्या था? तो इसका दोस्तों जो राइट आंसर होगा वो आपका होगा वर्ण व्यवस्था। दोस्तों क्या होगा? वर्ण व्यवस्था इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ऐसे जैन और बौद्ध धर्म में किसे स्वीकार नहीं किया गया है? तो अवतारवाद को जैन और बौद्ध दोनों धर्म में उनको स्वीकार नहीं किया गया है। वर्ण व्यवस्था को स्वीकार किया गया है, स्त्रियों का प्रवेश स्वीकार है, अहिंसा व्रत स्वीकार है, लेकिन अवतारवाद स्वीकार नहीं है। अशोक महान को किसने बौद्ध धर्म की दीक्षा दी थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, उपगुप्त, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गुप्तकालीन चित्रकला का उत्कृष्टतम रूप मिलता है, यानी किसमें मिलता है? तो इसका राइट आंसर होगा अजंता, जो अपने महाराष्ट्र में औरंगाबाद में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दस देहशाला पद्धति किसने लागू की थी? इसका दोस्तों करेक्ट आंसर होगा टोडरमल, इसका सी ऑप्शन राइट होगा। इस क्रांतिकारी ने अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना की, तो ये लाला हरदयाल के द्वारा गदर पार्टी की स्थापना की गई थी। मुगल काल में मीर बख्शी किस विभाग को देखता था? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सेना को है जो देखता था मीर बख्शी मुगल काल में। से किस क्रांतिकारी को बर्मा की मांडले जेल में रखा गया था? तो बाल गंगाधर को बर्मा, ब से बर्मा, ब से बाल गंगाधर तिलक को मांडले जेल में रखा गया था। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। दशावतार मंदिर कहाँ पर स्थापित है? तो इसका राइट आंसर होगा देवगढ़ में स्थित है। और गुप्तकालीन दशावतार मंदिर देवगढ़ में स्थित है, जो कि गुप्तकालीन मंदिर निर्माण की नागर शैली का एक उत्कृष्ट है जो नमूना है।
की अध्यक्षता में 1920 को कांग्रेस का विशेष अधिवेशन हुआ था, जिसमें असहयोग का प्रस्ताव पारित हुआ था। इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, Lala Lajpat Rai. Lala Lajpat Rai की अध्यक्षता में 1920 में कांग्रेस का विशेष अधिवेशन हुआ था, जिसमें असहयोग का प्रस्ताव है वो पारित हुआ था। कनिष्क के शासनकाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना कौन सी रही है? तो चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन, यो पहला क्वेश्चन हमने पढ़ा था, जो कि दोस्तों अपने कहाँ पर हुई थी आपको ध्यान में रखना है। इसका कौन था अध्यक्ष? तो देखिए कुषाण वंश का शासक था कनिष्क के काल में चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था, जिसमें चतुर्थ बौद्ध संगीति का जो अध्यक्ष था वो वसुमित्र था और उपाध्यक्ष अश्वघोष था। इस संगीति में बौद्ध धर्म का विभाजन हुआ था, हीनयान और महायान दो संप्रदायों में हुआ था। चतुर्थ बौद्ध संगीति आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित में से अकबर कालीन स्थापत्य की विशेषता कौन सी है जो नहीं है? तो लहरदार मेहराबों का प्रयोग है वो ऑप्शन नंबर एक इसका, ये इसकी विशेषता नहीं है। बाकी ये तीनों विशेषताएं इंपॉर्टेंट है।
में से कौन सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं? तो अब्दुल गफ्फार खान इसका करेक्ट आंसर होगा। अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है क्योंकि इस इन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में सीमांत क्षेत्र यानी उत्तर पश्चिमी प्रांत में नेतृत्व किया था। किस शासक ने सर्वाधिक नहरों का निर्माण करवाया था? तो दोस्तों ये फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। ठीक है, अपने शासनकाल में फिरोज शाह तुगलक ने सिंचाई को बढ़ावा देने के उद्देश्य से करवाया था। सल्तनत काल में अकबर भी इसको कहा जाता है फिरोज शाह तुगलक को। सिंचाई हेतु सर्वाधिक नहरों का जो दोस्तों निर्माण करवाया था उसके संदर्भ में अगर बात करें तो गियासुद्दीन तुगलक ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका भी ऑप्शन राइट होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। यहाँ पर आप इसकी व्याख्या भी देख सकते हैं, इतनी प्रकार की है। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित मस्जिद कौन सी है? तो जमेत खाना मस्जिद है वो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा मस्जिद निर्मित है। मौर्य सम्राट अशोक महान का कौन सा अभिलेख कर्नाटका में नहीं मिला था? तो यह जो कर्नाटका में नहीं मिला था वो गुर्जरा अभिलेख है, वो कर्नाटका में नहीं मिला था। ये गुर्जरा जो अभिलेख है वो एमपी में मिला था, आपको ध्यान में रखना, मध्य प्रदेश में मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किस बौद्ध संगीत बौद्ध ग्रंथ को बौद्धों का रामायण के नाम से जाना जाता है? तो इसका दोस्तों जो बुद्ध चरित है, बुद्ध चरित को बौद्ध ग्रंथ जो है ये एक है, इनको बौद्धों का दोस्तों रामायण है वो कहा जाता है। किसको? बुद्ध चरित को कहा जाता है।
घोष द्वारा बौद्ध ग्रंथ बुद्ध चरित, यानी जो दोस्तों ये बुद्ध चरित ग्रंथ है वो अश्वघोष के द्वारा रचित ग्रंथ है, जो बौद्ध धर्म का रामायण भी कहते हैं। अश्वघोष का कृति स्तंभ भी इसको कहते हैं। और सुत्त पिटक को बौद्ध धर्म का एनसाइक्लोपीडिया के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आपको तीनों ऑप्शन है, ये ध्यान में रखना है लाइंस। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली की प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण इनमें से किस शासक ने करवाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर एक शाहजहां ने दिल्ली की प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था। व्याख्या यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो को एक बार रोक करके। अगला क्वेश्चन है, दादा भाई नेहरू जी ने किस लेख के माध्यम से लोगों का ध्यान है वो धन निष्कासन सिद्धांत की ओर किया था? दोस्तों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि धन निष्कासन सिद्धांत किसने दिया था, तो आपको ध्यान में रखना दोस्तों दादा नेहरू जी भाई ने दिया था। ये राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में क्वेश्चन रिपीट हुआ है हजार बार। अगला क्वेश्चन, इसका राइट आंसर होगा England, option number C England debuts to India, option number C इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के अभिलेख और ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम किसके द्वारा पढ़ा गया है? तो जेम्स प्रिंसेस के द्वारा पढ़ा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर साठ है, मकबरों की अष्टभुजाकार आकृति मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस वंश की विशेषता थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी लोधी वंश से संबंधित थी। अगला क्वेश्चन है, विंध्याचल पर्वतमाला को पार करने वाला प्रथम तुर्क विजेता कौन था? इसका राइट आंसर होगा Alauddin Khilji, option number D, D option इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? तो मुस्लिम जो हुआ था लाहौर अधिवेशन वो 1900, निम्नलिखित में से अगर पूछा जाए तो 1943 में हुआ था, 23 मार्च को, ठीक है, 23 मार्च उन्नीस सौ उन्नीस सौ चालीस को हुआ था। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल शासक को सरायों को, किस मुगल, किस मुगल कालीन शासक को सरायों को साम्राज्य रूपी शरीर की धमनियां कहा गया है? तो इसका शेर शाह राइट आंसर होगा। उसके बाद में देखिए क्वेश्चन नंबर 64 है, मोहम्मद बिन तुगलक के समय किसको चीन का राजदूत नियुक्त किया गया है? चीन का राजदूत, ऑप्शन नंबर इसका जो डी है इब्न बतूता राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह बाबर द्वारा, निम्नलिखित में से मुगल बादशाह बाबर कहाँ का निवासी था? तो इसका फरगना का बाबर निवासी था, आपको ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। की स्थापना बाबर ने की है, बाबर फरगना का निवासी था। बाबर का पूरा नाम अगर पूछा जाए तो जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। बाबर ने पानीपत, खानवा आदि युद्ध जीत करके मुगल शासन का विस्तार किया था। क्रिप्स मिशन को किसने उत्तर तृतीय चेक की संज्ञा दी है? इसका राइट आंसर होगा Mahatma Gandhi, option number C इसका करेक्ट आंसर होगा क्रिप्स मिशन। निम्नलिखित में से किस हिंदू शाही शासक ने स्वयं के द्वारा प्रज्वलित चिता में कूदकर आत्मदाह कर लिया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जयपालों ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने ऐसे सिक्के जारी करने के आदेश दिए जिन पर हिंदू देवी देवताओं की आकृति अंकित थी? तो मोहम्मद गोरी ने ये राइट, इसका आंसर ऑप्शन नंबर एक इन्होंने आदेश दिया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। लक्ष्मी व नंदी की आकृति दूसरी तरफ है वो कलमा खुदा हुआ था। कुछ सिक्कों पर मोहम्मद बिन साल है वो साम लिखा हुआ मिलता था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन है, मुगल बादशाह अकबर ने किस संगीतकार को कंठा भरणवाणी विलास की उपाधि है वो प्रदान की थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तानसेन। निम्नलिखित में से किस वेद में गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है? गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद में मिलता है? Important question, sorry right answer होगा ऋग्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मित्रों, क्वेश्चन है अगला सेवेंटी वन है, बंगाल के बाहर शेष भारत में स्वदेशी आंदोलन को फैलाने में किसकी मुख्य भूमिका थी? तो Bal Gangadhar Tilak, option number C इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गांधी जी ने किस आंदोलन के संदर्भ में कहा था कि अगर ये कार्यक्रम सफलतापूर्वक लागू हो जाए तो एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति हो जाएगी? तो ये इसका असहयोग आंदोलन राइट आंसर होगा। लिखित में से बौद्ध संघ में प्रवेश लेने वाली पहली महिला कौन थी? तो इसका राइट आंसर होगा गोमती प्रजापति। बौद्ध संघ में प्रवेश लेने वाली पहली महिला थी। गौतम बुद्ध थी, इनकी गौतम बुद्ध की जो पत्नी थी उसका नाम था यशोधरा, गौतम बुद्ध की पत्नी थी। आम्रपाली वैशाली की नगर वधू थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से चंद्रगुप्त के दरबार के नवरत्न में शामिल कौन नहीं था? इसका राइट आंसर होगा चरक। इन्होंने चरक संहिता की है दोस्तों स्थापना की थी। वैशाली की नगर शासक बिंदुसार के समय तक्षशिला का विद्रोह दबाने में किए गए निम्नलिखित में से किस शासक को भेजा गया था? इसका अशोक को भेजा गया था। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। यानी मौर्य शासक बिंदुसार ने तक्षशिला का विद्रोह दबाने हेतु अशोक को भेजा था। अशोक उस समय अवंती का राज्यपाल था और अशोक विद्रोह दबाने में सफल हुआ था। इससे प्रसन्न होकर बिंदुसार ने अशोक को अपना उत्तराधिकारी है जो घोषित कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने हूणों को पराजित किया था? तो इसका राइट आंसर होगा स्कंद गुप्त ने हूणों को पराजित किया था। पुस्तकों और उनके लेखकों को सुमेलित करना है, यानी इस साइड में रचना दी गई और उनसे संबंधित लेखक दिया गया है। मेघदूत जो रचना है वो तो दोस्तों कालिदास की है, यानी पहले में आपका दो नंबर हो गया है। ठीक है, मुद्रा राक्षस जो दोस्तों हैं वो अपने विशाखादत्त की हैं, दूसरे में आपका ऑप्शन नंबर एक हो गया है। उसके बाद में यहाँ पर हरिश्चंद्र भी लिखा हुआ है।
है दोस्तों वो आपकी इसमें है, यानी कि इसमें अगर बात करें तो मेघदूत जो रचना है वो तो दोस्तों कालिदास की हो गई है। आपको मैं एक बार मिलान करके बताता हूँ। मेघदूत रचना कालिदास की है, मुद्रा राक्षस विशाखा दत्त की है, और हर्षचरित जो है वो बाण भट्ट की है, और मृच्छकटिकम है वो शूद्रक की है। तो ये आपको इस प्रकार ऑप्शन ध्यान में रखना और डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है देखिए, निम्नलिखित में से चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी बेटी प्रभावती का विवाह किस शासक से किया था? प्रभावती का विवाह, ऑप्शन नंबर एक इसका होगा रुद्रसेन सेकंड के साथ में उन्होंने अपनी बेटी का प्रभावती का विवाह किया था। उसके बाद में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, कूट के माध्यम से यहाँ पर आपको सुमेलित करना होगा। ठीक है दोस्तों, एक साइड में मंदिर और विहार दिए हुए हैं, दूसरे साइड उसमें देश दिए हुए हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कौन सा है वो सुमेलित है। अंकोर वाट जो मंदिर है वो वियतनाम में स्थित है, पहले में पहला तो सही है। दूसरा इसमें बताया गया है माइसन टेम्पल, माइसन जो टेम्पल स्थित है, सॉरी अंकोर मंदिर है, ये अगर बात करें अंकोर मंदिर है वो कंबोडिया में स्थित है, वियतनाम में नहीं नहीं स्थित है। माइसेन जो टेम्पल स्थित है वो अगर बात करें तो माइसेन जो दोस्तों टेम्पल स्थित है, माइसेन टेम्पल है वो वियतनाम में स्थित है। और बोरोबुदुर बौद्ध मंदिर जो स्थित है ये इंडोनेशिया में स्थित है। और आनंद मंदिर अगर बात करें तो म्यांमार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका निर्माण होशंग शाह ने करवाया था? तो इसका डी ऑप, बी ऑप्शन राइट होगा, मांडू के किले का निर्माण है जो होशंग शाह ने करवाया था। दोहरे गुंबद का प्रयोग किस मकबरे में हुआ है? तो हुमायूं के मकबरे में दोहरे गुंबद का सर्वप्रथम है जो प्रयोग हुआ है। अगला देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से किस शासक के समय ब्राह्मणों से भी है वो जजिया कर वसूला गया है? तो इसका फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मणों से भी है वो जजिया कर वसूला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुगल काल में पेटीकोट सरकार यानी प्रदा सरकार का काल था? तो 1560 से बासठ के मध्य पेटीकोट सरकार यानी प्रदा सरकार का शासनकाल माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इनमें से कौन सा है सही है और कौन सा गलत है वो देखना है। अशोक ने कलिंग को मौर्य साम्राज्य में जोड़ दिया गया था। दूसरा ऑप्शन इसमें यह बताया गया, सॉरी कारण बताया गया, कथन पहला है कि अशोक ने कलिंग को मौर्य साम्राज्य में जोड़ दिया गया था। इसमें कारण यह बताया गया है कि कलिंग दक्षिण भारत को आने वाले स्थलीय एवं समुद्री मार्गों को निमंत्रण करता था या नियंत्रित करता था। तो इसका जो राइट आंसर होगा ये दोनों ही दोस्तों है सही है, यानी कि जो ए और बी दोनों सही है तथा जो बी है वो ए का दोस्तों क्या है सही स्पष्टीकरण है। तो इसका ऑप्शन नंबर एक है बिल्कुल करेक्ट बैठता है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल विभाजन रद्द करने तथा दिल्ली को राजधानी स्थानांतरित करने की सिफारिश किसने की थी? तो इसका राइट आंसर होगा अरुण लेट कमेटी ने इसकी सिफारिश की थी। अगला क्वेश्चन है, गजनी का वह शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण कर सुल्तान कहलाने वाला प्रथम शासक बना था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक महमूद गजनवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, आईने ए अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई है? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक अबुल फजल। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आईने अकबरी का लेखक अबुल फजल था। अकबरनामा के तीसरे भाग में ही आईने अकबरी कहा गया है। नेक्स्ट है दोस्तों, व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत कब हुई थी? इसका बी ऑप्शन राइट होगा सत्रह अक्टूबर 1940 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सही उत्तर का चयन करना है। दास प्रथा का अंत कब हुआ? दास प्रथा का अंत दोस्तों पंद्रह सौ बासठ में हुआ था। पहला तो दोस्तों बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा इसमें ऑप्शन बी ऑप्शन है तीर्थ यात्रा कर का न, यानी जब तीर्थ यात्रा करते थे उसके ऊपर है वो कर लगता था, उसका जो अंत हुआ था यानी तीर्थ यात्रा कर का जो अंत हुआ था वो दोस्तों हुआ था पंद्रह सौ तिरसठ में, बिल्कुल राइट है। उसके बाद में जजिया कर का अंत पंद्रह सौ चौंसठ में हुआ था और दीन इलाही की जो शुरुआत हुई थी वो पंद्रह सौ बयासी में हुई थी। ऑप्शन नंबर इसका एक बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर थॉमस रो किस मुगल शासक के काल में ब्रिटेन के राजदूत के रूप में भारत आया था? तो जहांगीर के समय आपको ध्यान में रखना है। सर थॉमस रो इंग्लैंड के शासक जेम्स प्रथम का राजदूत था जो व्यापारिक सुविधा प्राप्त करने के लिए 1615 में भारत आया था। जनवरी 1616 में अजमेर के किले में जहांगीर से मिला था और जहांगीर ने उसको 400 का मनसब है जो उन्होंने दिया था, जहांगीर ने दिया था दोस्तों सर थॉमस रो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वायसराय बंग भंग से संबंधित था? बंग भंग का मतलब था बंगाल भंग से संबंधित था, तो यह दोस्तों लॉर्ड कर्जन है वो इनसे संबंधित था। 1905 में आपको ध्यान में होगा बंगाल विभाजन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश का प्रधानमंत्री कौन था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका बी, पामर्स्टन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहायक संधि प्रणाली की शुरुआत करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड वेलेजली के द्वारा सहायक संधि प्रणाली है वो शुरुआत की गई थी। इसके संदर्भ में थोड़ा सा यहाँ पर डिटेल आप देख सकते हैं। स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन इसीलिए महत्वपूर्ण था, इसीलिए महत्वपूर्ण था क्योंकि इस अधिवेशन में आपका, इस अधिवेशन में देखो यानी स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में ध्यान से पढ़िए, दो बार रिपीट कर लेना तब समझ में आएगा आपको कि स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन इसीलिए महत्वपूर्ण था क्योंकि इस अधिवेशन में लंदन में गोल मेज सम्मेलन में भागीदारी करने का निर्णय।
है जो लिया गया था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सॉरी, ऑप्शन नंबर इसका बी है वो करेक्ट आंसर होगा। कांग्रेस के लक्ष्य के तौर पर पूर्ण स्वराज प्राप्ति की स्वीकार किया गया था। यह तो आपका डी ऑप्शन राइट नहीं था, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से हड़प्पाकालीन स्थल में एक सूचना पट अभिलेख का साक्ष्य मिला है, तो इसका राइट आंसर होगा धोलावीरा, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इल्तुतमिश के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन सा एक चांदी का सिक्का प्रयोग में था? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक टंका। किस सत्याग्रह को आयोजित करने के उपलक्ष्य में वल्लभ भाई पटेल को सरदार को पदवी से विभूषित किया गया था? तो बारदोली सत्याग्रह इसका राइट आंसर होगा। बारदोली गुजरात के सूरत जिले में स्थित है, वहां पर आपको ध्यान में रखना है। किस मुगल बादशाह के काल में हिंदू मनसबदारों की संख्या सर्वाधिक थी? मुगल बादशाह के समय पूछा जाता है, तो औरंगजेब के समय सर्वाधिक हिंदू मनसबदारों की संख्या थी। दीनबंधु मित्र के नाटक नील दर्पण में निम्नलिखित में से किसके ऊपर अंग्रेजों के अत्याचार का वर्णन है जो किया गया है? तो नील की खेती करने वालों पर है वो अत्याचार का वर्णन किया गया था। नील दर्पण में नील की खेती करने वाले किसानों की स्थिति का दयनीय दशा का वर्णन किया गया था। हंड्रेड क्वेश्चन है, देखिए, सल्तनत काल में किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया था? फारसी को राजभाषा का दर्जा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी आधे क्वेश्चन आई हैं, आधे क्वेश्चन अभी और बाकी है। नेक्स्ट,
शिवाजी ने प्रारंभिक संघर्ष निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध किया था? शिवाजी ने जो दोस्तों प्रारंभिक जो विद्रोह किया था उसके संदर्भ में शिवाजी ने जो प्रारंभिक जो संघर्ष किया था वो किसके विरुद्ध किया था? तो वो बीजापुर के विरुद्ध उन्होंने किया था। यानी कि इसमें अगर हम बात करें तो प्रारंभ में जो शिवाजी था उन्होंने बीजापुर के लंबे संघर्ष के बाद में लास्ट में उन्होंने सोलह सौ उनसठ में जो अफजल खान की हत्या करके बीजापुर पर उन्होंने अधिकार कर लिया था, कब्जा कर लिया था। अफजल खान बीजापुर का ही रहने वाला था और उसके अलावा बीजापुर के जो अन्य शासकों जो थे, अन्य शासकों ने भी शिवाजी पर है आक्रमण किया था। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी,
प्रांतों में द्वैत शासन की स्थापना की गई थी। इसका राइट आंसर होगा भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, यानी इसमें द्वैत शासन की स्थापना हुई थी। इसे चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है, यानी उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम, और एक अधिनियम और वेस्ट वेरी इंपॉर्टेंट था अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्राट अशोक का यह कथन है कि सभी मनुष्य मेरी संतान है, है ना, सभी सं, सभी मनुष्य मेरी संतान है, निम्नलिखित में से किस अभिलेख में लिखा हुआ है? यानी यह कथन है वो कौन से अभिलेख में लिखा हुआ है? तो ये प्रथम पृथक शिलालेख में लिखा हुआ है, अशोक का अभिलेख में। इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ी सी डिटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंपारण आने के लिए गांधी जी को किसने प्रेरित किया था? यानी गांधी जी को चंपारण आने के लिए, चंपारण जो वर्तमान में कहाँ पर है, बिहार में स्थित है। तो दोस्तों ये राजकुमार शुक्ल ने वो आने के लिए उसे आमंत्रित किया था, प्रेरित किया था, निमंत्रण दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सर्वप्रथम पित्रा ड्यूड्रा शैली का प्रयोग किस इमारत में हुआ था? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, अहमद एतमादौला के मकबरे में। यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस आंदोलन से अरुणा आसफ अली जुड़ी हुई थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भारत छोड़ो आंदोलन, जो 9 अगस्त 1942 को बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था। निम्नलिखित में से कौन भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित नहीं था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मोहम्मद अली जिन्ना है वो भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दल ने 3 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत के विभाजन के विरुद्ध काले दिवस के रूप में मनाया था? क्योंकि विभाजन के बाद मुस्लिम बाहुल प्रांतों को चुनाव करना था कि वो भारत में शामिल होंगे या नवगठित पाकिस्तान में। यानी ये question very very important question है। इसका राइट आंसर होगा हिंदू महासभा का गठन किया गया था। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 19वीं शताब्दी में यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? इसका राइट आंसर होगा हेनरी विवियन जो डेरोजिया थे, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए बनाई गई समिति का नाम क्या था? इसका जो दोस्तों राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर आपका ऑप्शन नंबर एक, हंटर कमीशन। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ आप दोस्तों कमेंट करके हमें जरूर सचेत करें। से पुरुष सूक्त किसका भाग है? जो दोस्तों पुरुष सूक्त है वो किसका भाग है? तो ये ऋग्वेद का भाग है। दोस्तों अगर आपको ये सारी की सारी ये पूरी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, वहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर आपको ये बिल्कुल फ्री है वो प्रोवाइड हमने करवा रखी है, मैंने भेज दी है, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से पुरुष सूक्त किस भाग का है? तो यह ऋग्वेद का इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों की ओर से लड़ते हुए मारे वा, मरने वाला जो मुस्लिम सेना नायक था उसका नाम था दोस्तों आपका इब्राहिम खान गार्दी, इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यहाँ पर दो कथन दिए गए, इस पर आपको विचार करना है, इसमें सही कौन सा है कौन सा नहीं वो आपको देखना, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, पहला इसमें लिखा है, विशेष में कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत एक सैन्य विद्रोह के रूप में हुई थी। दूसरा इसमें यह बताया गया है कि कालांतरण में इसका स्वरूप बदल करके ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध एक जनव्यापी विद्रोह के रूप में हो गया था, जिसे भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम है जो कहा गया है। इसमें देखो जो राइट है वो पहला और दोनों दोनों इसमें है वो राइट है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध लखनऊ समझौता हस्तक्षेप कब हुआ था? यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मध्य प्रसिद्ध लखनऊ समझौता हस्तांतरित है जो कब हुआ था? तो ये 1916 में है जो हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्ष 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ये दोस्तों पूना में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में एम एन जिन्ना ने दो राष्ट्रों के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था? तो लाहौर अधिवेशन 1940 में इन्होंने जो किया था मोहम्मद जिन्ना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित करना है सूची एक को सूची दो से। एक साइड में यहाँ पर कुछ है वो प्रस्ताव घोषणा वगैरह लिखे हुए हैं और उनकी सूची को आपको सम्मिलित करना है। अगस्त घोषणा अगर बात करें तो अगस्त घोषणा सबसे पहले हम बात करते हैं अगस्त घोषणा के बारे में। तो अगस्त घोषणा जो है वो मोंटेग्यू है। क्या दोस्तों अगस्त घोषणा हुई मोंटेग्यू। अगस्त प्रस्ताव अगर बात करें जो रखा था, यह रखा था लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा। और अगस्त जो संकल्प रखा था ये महात्मा गांधी ने रखा था और प्रत्यक्ष कार्यवाही रखी थी एम जिन्ना। एम ए का मतलब होता है मोहम्मद जो जिन्ना था उसके द्वारा रखा गया था। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन का कारण क्या था? यानी भारत विभाजन उन्नीस सौ सैंतालीस का मुख्य कारण है वो क्या बताया गया है? इसमें राइट आंसर होगा ये सारे के सारे, यानी एक तो आपका सांप्रदायिक शक्तियों की विजय बिल्कुल करेक्ट है, कांग्रेस की नीति की विफलता और अंग्रेजों की जो फूट डालो राज करो की नीति है, तो ये चारों ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 119, निम्नलिखित में से जिस वेद की रचना गद्य और पद्य दोनों में की गई है उसका नाम क्या है? ऐसी कौन सा वेद है जिसकी रचना गद्य और पद्य दोनों में की गई? यजुर्वेद। अपने चार वेद है, पहला ऋग्वेद है, दूसरा सामवेद है, तीसरा यजुर्वेद है, चौथा अथर्ववेद है। तो ये चारों वेद आपको ध्यान में रखना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 120 है, अशोक के किस स्तंभ लेख पर हाथी का अंकन किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका संगीता, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। भारत में महलवाड़ी भू राजस्व व्यवस्था की शुरुआत किसके द्वारा या किसने है जो की थी? तो ऑप्शन नंबर इसका सी है, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, होल्ट मैकेंजी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 122, किसने हाथ से बुने हुए खादी के वस्त्र पहनकर शाही दरबार में भाग लिया था? गणेश वासुदेव जोशी। अगला क्वेश्चन।
ट्रेड यूनियन कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो लाला लाजपत राय इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मेरे प्यारे साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा स्थापित इल्तुतमिश के द्वारा निर्मित नहीं है? इल्तुतमिश के द्वारा निर्मित नहीं है तो केसर है जो सफेद है दोस्तों, ये इल्तुतमिश के द्वारा निर्मित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, किस वायसराय को भारतीय राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा गया है? तो लॉर्ड कर्जन को कहा गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मेरे प्यारे मित्रों, उन्नीस सौ उनतालीस में निम्नलिखित में से किस संस्था की स्थापना की गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा फॉरवर्ड ब्लॉक। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना सुभाष चंद्र बोस के द्वारा उन्नीस सौ उनतालीस में की गई है। दांडी यात्रा कब प्रारंभ की गई थी? इसको दांडी यात्रा को दांडी मार्च के नाम से भी जाना जाता है, तो 12 मार्च 1930 को इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अब देखिए इसमें अगर बात करें तो उन्होंने साबरमती आश्रम जो वर्तमान में गुजरात में स्थित है, साबरमती आश्रम से 78 चुने गए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए इन्होंने कूच किया था और 24 दिनों की लंबी यात्रा के बाद 6 अप्रैल 1930 तारीख ध्यान रखना आपको, को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक कानून इन्होंने भंग किया था। इस प्रकार नमक कानून तोड़कर इन्होंने औपचारिक रूप से सविनय अवज्ञा आंदोलन का इन्होंने क्या किया दोस्तों, शुभारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, माउंटबेटन योजना प्रस्तुत की गई थी। माउंटबेटन जो दोस्तों योजना है वो 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को है जो प्रस्तुत की गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अंदर है जो संविधानवादी समझे जाते हैं? इसका दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सत्यमूर्ति व के एम मुंशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1905 में बंगाल विभाजन। लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की इन्होंने घोषणा कर दी थी तथा 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन जो है दोस्तों क्या हो गया था, प्रभावी हो गया था। बंगाल विभाजन के दिन को पूरे बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया जाता है, यानी 16 अक्टूबर के दिन। बंगाल का जब विभाजन प्रभावी तरीके से संपन्न हुआ वह 1905 में हुआ था 16 अक्टूबर के दिन। उस समय बिहार में शोक दिवस के बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया गया था। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखिए, सांप्रदायिक चुनाव प्रक्रिया कब प्रारंभ हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी। सांप्रदायिक सद्भावना या सांप्रदायिक चुनाव प्रक्रिया है जो कब प्रारंभ हुई थी, इसका देखिए तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा 1909 में। आपको ध्यान होगा दोस्तों 1909 में मार्ले मिंटो अधिनियम में वो बना था, जिसमें मुस्लिम मुस्लिम लोगों के लिए अलग से यानी पृथक के चुनाव प्रक्रिया वो लागू की गई थी। मार्ले मिंटो अधिनियम आपको ध्यान में रखना 1909। भारत कब आया? ऑप्शन नंबर आपका सी 1928 को है वो साइमन कमीशन जो था दोस्तों भारत आया था 1928 में। ये दोस्तों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो थोड़ी सी इसकी व्याख्या हम आपको बता देते हैं। साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को बम्बई पहुंचा था। साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को आपको ध्यान रखना है। साइमन कमीशन में सभी सदस्य अंग्रेज थे दोस्तों, क्या थे? सभी सदस्य जो थे वो अंग्रेज थे, इसीलिए कांग्रेस ने इसे श्वेत कमीशन के नाम से भी यह जो कहा था। इसमें कंजर्वेटिव लेबर और लेबरेटिव पार्टी के सदस्य थे।
साइमन कमीशन
क्वेश्चन है, यंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन थे? तो लाला लाजपत राय यंग इंडिया पुस्तक के लेखक थे। यंग इंडिया पुस्तक के लेखक लाला लाजपत राय थे।
इसी किताब में उन्होंने कांग्रेस की स्थापना संबंधी सेफ्टी वाल्व का सिद्धांत है जो उन्होंने प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्यकालीन प्रशासन में संवादवाहक को किस नाम से जाना जाता था? संवादवाहक यानी वर्तमान में जिसको दलाल कहते हैं, जो बीच में जो बातें करता है ना, दो व्यक्तियों के बीच में जिसको संवादवाहक कहते हैं, तो उनको किस नाम से जाना जाता था? तो निकाय के नाम से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित को कालानुमार काल के अनुसार करते हुए नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर है, यानी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, इसको क्या करना आपको है वो सारा का सारा चार ऑप्शन है, इनको आपको सही तरीके से सजाना है आपको। इसका राइट आंसर देखिए किस प्रकार होगा। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो दोस्तों, द्वितीय जो दोस्तों गोलमेज सम्मेलन हुआ था ये आपका हुआ था सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था। सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था। दांडी मार्च अगर बात करें तो बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को हुई थी दोस्तों। कब हुई थी? उन्नीस सौ तीस को हुई थी। पूना पैक्ट अगर हम बात करें मित्रों तो जो दोस्तों पूना पैक्ट हुआ था वो चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को हुआ था। नेक्स्ट हम बात करते हैं गांधी इरविन समझौता। तो गांधी इरविन समझौता अगर हम बात करें दोस्तों पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था दोस्तों। कब हुआ था? उन्नीस सौ इकतीस को, ये पाँच मार्च को हुआ था, आपको ध्यान में रखना है। अब हमें इसको क्या करना है, सही तरीके से कालानुमार इसको है वो काल क्रमानुसार इसको अभी हम करना है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसका जो बैठेगा आ, सबसे पहले इसमें आएगा दांडी मार्च। दांडी मार्च आपको पता है, अभी हमने बैठा था दांडी मार्च जो बताया था वो 12 मार्च 1930 को हुआ था। पहला आपका ऑप्शन नंबर दो बैठेगा। तो उसके बाद में अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर आपका चार बैठेगा गांधी इरविन समझौता। और गांधी इरविन जो दोस्तों समझौता हुआ था वो पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था, यानी सबसे दूसरे नंबर चार। उसके बाद में आपको ध्यान में रखना है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन आपको पता होगा सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था। उसके बाद में गांधी इरविन समझौता हुआ था चार नंबर, यानी कि गांधी इरविन समझौता जो हुआ था वो उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था पाँच मार्च को। दो चार सॉरी यहाँ पर है वो ऑप्शन सॉरी तीन नंबर इसका राइट आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर इसका एक बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, के समय भारतीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? यानी जब भारत अपना देश स्वतंत्र हुआ था उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अध्यक्ष था वो कौन था? तो आपको ध्यान में रखना जे बी कृपलानी है वो इसका राइट आंसर होगा। अगला देखिए दोस्तों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि किस कारण से त्याग दी थी? नाइटहुड, इसका राइट आंसर होगा जलियांवाला बाग की दुखद घटना। आपको पता होगा तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को है वो घटना हुई थी।
अगला क्वेश्चन है, लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के आयोजन का केंद्र कौन सा था? तो इसका जो दोस्तों केंद्र था वो सेंट जेम्स पैलेस है, वो दोस्तों लंदन में हुआ था दूसरा गोलमेज सम्मेलन। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था कि हिंदू और मुसलमान भारत की दो आंखें हैं? इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर आपका बी होगा, सर सैयद अहमद खान ने ये, ये जो कथन कहा था। इंपॉर्टेंट कथन है, देखिए। अगला क्वेश्चन, नेहरू रिपोर्ट किसने तैयार की थी? तो मोतीलाल नेहरू ने जो नेहरू रिपोर्ट तैयार की थी। अगला क्वेश्चन मित्र, निम्नलिखित में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो तीनों गोलमेज सम्मेलन में जो दोस्तों भाग लिया था वो आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जिसे जय भीम के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने लिया था। सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से लेकर के 13 जनवरी 1931 के मध्य जो लंदन में सेंट पैलेस है वहां पर हुआ था। उस समय ब्रिटेन का जो प्रधानमंत्री था वो रैमजे मैकडोनाल्ड और भारत का वायसराय इरविन था। इसमें क्षेत्र भारतीयों ने भाग लिया था। ये आपको ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट बात है। उसके बाद में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक लंदन के सेंट जेम्स पैलेस में हुआ था और गांधी जी इस एकमात्र इसके भारतीय कांग्रेस के एकमात्र सदस्य गांधी जी इसमें थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के समय भारत का जो वायसराय था वो वेलिंगटन थे। तीसरा गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 के दिन हुआ था। अगला क्वेश्चन एक सौ बयालीसवां देखिए, हिंदू विधवा पुनर्विवाह एक्ट किस गवर्नर जनरल के समय पारित हुआ था? इसका राइट आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग के समय। हिंदू विवाह पुनर्विवाह जो है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह एक्ट 1956 में पारित हुआ था। इस समय भारत का जो गन, जो गवर्नर जनरल था वो लॉर्ड कैनिंग था। नेक्स्ट क्वेश्चन 143 है, किस जैन ग्रंथ के अनुसार 22वें तीर्थकर अरिष्टनेमि वासुदेव कृष्ण के समकालीन थे? तो उत्तराध्ययन सूत्र इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, अशोक के किस स्तंभ लेख में आजीव आजीवकों व निर्ग्रंथों का संघ के साथ उल्लेख मिलता है? तो इसका राइट आंसर होगा सातवां वृहत स्तंभ लेख। हड़प्पाकालीन स्थल कुंता कुंतासी स्थित कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर होगा पश्चिमी सौराष्ट्र में स्थित है। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा प्रचलित बाजार नियंत्रण व्यवस्था की देखरेख किस विभाग के नियंत्रणाधीन थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, दीवानी रियासत। श्रवणबेलगोला स्थित बाहुबली की महान प्रतिमा का निर्माण किस काल में हुआ था? होगा बी गंग। अगला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, इंडिका का लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा मेगस्थनीज। मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में आया था। शासनकाल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण हिंदू इतिहासकार कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा अपने ईश्वरदास नागर, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। मस्जिद का निर्माण दिल्ली में निर्मित कुतुब मस्जिद और ढाई दिन के झोंपड़े की भांति हुआ है। तो इसमें अगर बात करें तो खंभात की जामा मस्जिद है, इसका राइट आंसर होगा option number C. Next question है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा जो सुमेलित नहीं है? तो इसका दो दोस्तों राइट आंसर होगा वो आपका कौन सा होगा मैं आपको बताता हूँ। इसका राइट आंसर होगा option number C, Shrimati Annie Besant, Delhi उन्नीस सौ अट्ठाईस, इसका ये राइट आंसर नहीं है जो कांग्रेस की, बाकी वाला ये राइट आंसर है। कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ सत्रह में बनी थी दोस्तों, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हड़प्पा स्थल और उनसे संबंधित जो वस्तु और सामग्री है वो आपको देखना है। लोथल में अगर बात करें तो दोस्तों क्या चीज़ मिली थी? तो लोथल में दिशा सूचक मिला था। कालीबंगा में अगर बात करें तो ऊंट की अस्थियां मिली थी और तांबे की जो दोस्तों कुल्हाड़ियाँ मिली थी उसके संदर्भ में अगर हम बात करें, मीठाथल अगर दोस्तों बात करें तो यहाँ से तांबे की कुल्हाड़ियाँ मिली थी। धोलावीर में आपको पता है सूचना पट्टे वो मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्य समाज के निम्नलिखित कार्यक्रमों में भारत में सांप्रदायिक को बढ़ावा किसने दिया था? तो शुद्धि आंदोलन ने दोस्तों इसका आर्य समाज में भारत में सांप्रदायिक को दोस्तों बढ़ावा दिया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन की नवीनतम तथा उल्लेखनीय विशेषता के रूप में व्यापक भागीदारी किसकी रही है? तो इसका बी ऑप्शन राइट होगा, महिलाओं की इसकी व्यापक भूमिका रही है। अगला क्वेश्चन देखिए मित्रों, गवर्नर को भारत से निष्कासित कर दिया था, तो इसका राइट आंसर हो, आंसर होगा सर जॉन चाइल्ड, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं या इसका जो लुटेरों ने वो जहाज लूट ली थी लाल सागर में, अनेक मुगल जहाज़ों को जबरन अधिकार में ले लिया था, तो ये आपको ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर की आत्मकथा का जो दोस्तों टाइटल था, जो शीर्षक था वो क्या था? तो तुजुक के जहांगीर इसका दोस्तों टाइटल था, ये आपको ध्यान में रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विजयनगर साम्राज्य में किस राजा को आंध्र भोज के नाम से भी है जो जाना जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका बी इस correct answer Krishnadeva Raya. Next question है दोस्तों, निम्नलिखित उपाधियों में से कौन सी एक उपाधि समुद्रगुप्त से संबंधित नहीं है? तो इसमें अगर बात करें दोस्तों, इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर विक्रमादित्य, ये इसकी राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, के पूर्व मुगल शासकों के पूर्वजों की उपाधियां क्या थी? तो मिर्जा उस समय वो कहलाते थे, करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल, इसकी यहाँ पर व्याख्या आप देख सकते हैं। उन्नीस सौ बीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता विशेष अधिवेशन में महात्मा गांधी के असहयोग प्रस्ताव का समर्थन किसके द्वारा किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी होगा, मोतीलाल नेहरू, बिल्कुल राइट आंसर और सटीक आंसर इसका बैठता है। अगला क्वेश्चन है, कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में निम्नलिखित में से किस अधिकारी को कर वसूलने का कार्य सौंपा गया था? इसका दोस्तों राइट आंसर होगा समाहर्ता। यानी समा तो ये नहीं करता था दोस्तों, क्या नहीं करता था? समा तो ये नहीं करता था, लेकिन इसका नाम था समाहर्ता, जो क्या करता था दोस्तों? कर वसूलने का कार्य करता था। निम्नलिखित स्थापत्यों को काल अनुमान, काल के, काल क्रमानुसार व्यवस्थित करना है। और इसमें अगर बात करें तो इसमें सबसे पहले कौन सा हुआ था? तो इसमें अगर बात करें तो सबसे पहले अढ़ाई दिन का झोंपड़ा है, उसके बाद में अलाई दरवाज़ा ऑप्शन नंबर चार है, उसके बाद में कोटला फिरोज शाह ऑप्शन नंबर तीन है, और उसके बाद में दीन पना ऑप्शन नंबर दो। चौदह और बत्तीस, चौदह और बत्तीस ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए मित्र, भारत की प्रथम राजनीतिक संस्था कौन सी थी? तो इसमें लैंड होल्डर्स सोसाइटी इसका right answer option number D is correct answer. Purandar की संधि दोस्तों है वो किसके मध्य हुई थी? तो आपको ध्यान में होगा सोलह सौ पैंसठ में हुई थी शिवाजी और जय सिंह के मध्य, जो जयपुर के शासक थे। ग्यारह जून सोलह सौ पैंसठ को पुरंदर की संधि संपन्न हुई थी, जिसमें अपने पैंतीस किलो शिवाजी ने अपने पैंतीस किलो में से तेईस किलो मुगलों को इन्होंने दे दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शिवाजी का जो राज्याभिषेक कब और कहाँ पर हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा रायगढ़ में सोलह सौ चौहत्तर में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इस इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मराठा प्रशासन में अमात्य या मजूमदार का जो प्रमुख कार्य था वो दोस्तों क्या था? राजस्व से संबंधित। अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ बीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता विशेष अधिवेशन में महात्मा गांधी के असहयोग प्रस्ताव का समर्थन किसने किया था? मोतीलाल नेहरू ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी वो पिछले वाला क्वेश्चन थोड़ा रिपीट हो गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा स्तूप है? इसमें जो सबसे बड़ा स्तूप है ऑप्शन अमरावती का स्तूप, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बेहतर सरकार व प्रशासन के लिए रानी विक्टोरिया की घोषणा को अठारह सौ अट्ठावन में किस वायसराय के द्वारा पढ़ा गया था? तो कैनिंग के द्वारा ये पढ़ा गया था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। <coughs> अगला क्वेश्चन है, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसमें सुमेलित नहीं है तो पुष्टि मार्ग जो है दोस्तों माधवाचार्य से संबंधित ये नहीं है। पुष्टि मार्ग की दोस्तों जो स्थापना वो वल्लभाचार्य ने की थी, और कुछ विद्वान अगर बात करें तो इन्होंने वो विष्णु स्वामी भी कहा था, विष्णु स्वामी जी संप्रदाय के माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखिए, important very very important question है दोस्तों, अवध के अवध को किस आधार पर ब्रिटिश क्षेत्र में मिला लिया गया था? ब्रिटिश में मिलाया था दोस्तों, कुशासन के आधार पर उसको मिला दिया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों, अंग्रेजों की सहायक गठबंधन की नीति का पहला शिकार कौन सा राज्य बना था? तो दोस्तों हैदराबाद इसका राइट आंसर था, और यहाँ पर आप इसकी थोड़ी सी व्याख्या वो देख सकते हैं।
कोई भी भारतीय रियासत ऐसी नहीं रहनी चाहिए जो अंग्रेज शक्ति पर निर्भर नहीं हो। तो यह जो दोस्तों कथन था वो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा कहा गया कथन था। यहाँ पर आपको सम्मिलित करना है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौहत्तर, तो यहाँ पर आप इसको आराम से इसकी व्याख्या दे करके कर सकते हैं। क्वेश्चन एक सौ चौहत्तर आप आराम से कमेंट करके उत्तर बता देना। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचहत्तर है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रारंभ सर्वप्रथम किसने किया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option number D Lord Macaulay के द्वारा अंग्रेजी एजुकेशन, इंग्लिश एजुकेशन को सर्वप्रथम स्टार्ट किया गया था। आधुनिक भारत का प्रथम समाज सुधारक दोस्तों जो कहलाता है वो राजा राम मोहन राय को कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक रचना का नाम पूछा जाता है कि तुहफात उल मुवाहिद नामक रच, पुस्तक की रचना है वो किसने की थी? तो इसकी जो दोस्तों रचना की थी वो दोस्तों राजा राम मोहन राय ने जो इसकी की थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक आत्मीय सभा से जुड़ा हुआ नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों बी, केशवनाथ केशव चंद्र सेन इसका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर आप व्याख्या देख सकते हैं। समाज शोधक समाज की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? तो ज्योतिबा फुले के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, किस समाज सुधारक ने विधवा पुनर्विवाह के प्रति प्रमुख योगदान दिया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा दिया गया था। <coughs> सुधारक लोक हितवाद के उपनाम से प्रसिद्ध था। करेक्ट आंसर होगा गोपाल हरि देशमुख इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मुगल बादशाह अकबर द्वितीय की पैरवी करने के लिए निम्नलिखित में से कौन बादशाह के राजदूत के रूप में इंग्लैंड इंग्लैंड गए थे? तो राजा राम मोहन राय उनकी पैरवी करने के लिए अंग्रेज जो इंग्लैंड चले गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए मित्र, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर है वो एक सूची एक और सूची दो से मिलान करना है। तो इसके संदर्भ में अगर हम बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा राइट है। तो एक सौ तिरासी का राइट आंसर देखिए दयानंद सरस्वती। तो दयानंद सरस्वती ने दोस्तों ये आर्य समाज से संबंधित है। उसके बाद में अगर बात करें खान अब्दुल गफ्फार खान, तो ये जो संबंधित है वो दोस्तों खुदाई खिदमतगार से संबंधित है, ऑप्शन नंबर एक। राजा राम मोहन राय अगर बात करें तो ब्रह्म समाज और रविंद्रनाथ टैगोर आपको पता होगा दोस्तों तत्वबोधिनी सभा इसकी संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं सूची को सूची दो से मिलान कर रखा है। बनारस में सेंट्रल हिंदू स्कूल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसका राइट आंसर होगा एनी बेसेंट के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, कुंभज स्थित अंगकोट वाट का विष्णु मंदिर किसने बनाया था? तो इसका राइट आंसर होगा option number C Suryavarma second के द्वारा बनाया गया था। विश्व का सबसे बड़ा मंदिर विष्णु मंदिर विश्व का है ना, कंबोडिया में अंगकोटवाड़ में स्थित विष्णु मंदिर विश्व का सबसे बड़ा मंदिर है, आपको ध्यान में रखना है।
हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना किस वर्ष है जो की गई थी? इसके संदर्भ में अगर साथ ही हम बात करें तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 1913 इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पेगन वंश का आनंद मंदिर कहाँ पर स्थित है दोस्तों? पेगन वंश का आनंद मंदिर अगर हम साथियों बात करें तो इसका राइट आंसर होगा म्यांमार में दोस्तों ये स्थित है। कहाँ पर दोस्तों? अपने म्यांमार में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, तराइन का युद्ध है वो किसने जीता था दोस्तों? तो तराइन का जो युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में जो दोस्तों जीता था, ये ऑप्शन नंबर पृथ्वीराज चौहान ने ये जीता था। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, को प्रतिबंध कब किया गया था? तो बी ऑप्शन राइट होगा अठारह सौ उनतीस में किया गया था। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने कब की थी? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बम्बई में की थी, करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल। महाराष्ट्र के दे, भक्त भक्तिकालीन संत एकनाथ किस संप्रदाय से संबंधित है? तो ये धरकरी संप्रदाय से संबंधित है। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट दोस्तों, महाराष्ट्र का सुकरात किसको कहते हैं दोस्तों? सुकरात इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महादेव गोविंद रानाडे को दोस्तों कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित को यहाँ पर सम्मिलित करना है, कौन सा असम्मिलित है? तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर का मैं फटाफट आपको बता देता हूँ। निम्नलिखित में से कौन सी संस्कृत रचना कृष्णदेव राय की नहीं है? तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सी आ, किसके साथ कृष्णदेव राय मैत्रीपूर्ण संबंध है? तो, तो पुर्तगालियों के साथ राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए थे? तो दोस्तों हम्पी से हुए थे। हम्पी विजयनगर का है जो वर्तमान नाम है। अगला क्वेश्चन देखिए मित्र, सूफियों का निवास क्या कहलाता है दोस्तों? सॉरी नाइन्टी सेवन क्वेश्चन है। अशोक के सारनाथ सिंह शीर्ष स्तंभ के फलक पर प्रदर्शित पशुओं का सही क्रम हाथी, अश्व, वृष और सिंह, ये आपको ध्यान में रखना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, आप स्टार लगा सकते हैं हैशटैग। ठीक है दोस्तों, सूफियों का निवास दोस्तों क्या कहलाता है? तो दोस्तों ये आपने खानकाह कहलाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूफियों का निवास स्थान मकतूबात सूफी संत के पात्रों का आलन यहाँ पर किया जाता है। किस सूफी संत को बंदा नवाज के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सैयद मोहम्मद गे गेसुदराज के नाम से। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लास्ट एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के दरगाह पर अकबर ने प्रथम बार कब यात्रा की थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ बासठ। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बता देना। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक कर देना, चैनल पर दोस्तों पहली बार है तो सब्सक्राइब कर देना, ताकि इसी प्रकार के मोस्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के दोस्तों और भारतीय इतिहास, भारतीय संविधान, भारतीय राज्य व्यवस्था और जनरल साइंस जितने भी दोस्तों क्वेश्चन है सारे के सारे मैं आपको इंक्लूड करके दोस्तों वीडियो आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। अगर आपको दोस्तों यह पूरी पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी, वहां से आप ज्वाइन हो जाइए, वहां पर मैंने ये भेज रखी है, वहां पर आप डाउनलोड कर लेना। Thank you.